दोस्तों, आपके साथ एक इम्पोर्टेंट वीडियो शेयर कर रही हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट काम जो हमें 30 जून तक करने हैं INCOME TAX के अंदर और GST के अंदर। आखिरी मौका आपको ये मिला है काम करने का या अपनी लेट फीस बचाने का, तो मिक्स है सब कुछ। तो वन बाय वन हम ये चीज़ें देखेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं GST की। दोस्तों, GST के अंदर आपके साथ ये नोटिफिकेशन मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। नोटिफिकेशन नंबर 14 में कुछ कंप्लायंस की जो डेट है वो एक्सटेंड की गई है 30 जून तक। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। जो कंप्लायंस एक्सटेंड हुए हैं उनमें से जो इम्पोर्टेंट है वो है फाइलिंग ऑफ अपील, यानी कि अगर आपकी, आपको अपील फाइल करनी है GST के अंदर और आपका जो अपील फाइल करने का समय है उसकी डेट 15 अप्रैल से 29 जून के बीच में फॉल कर रही है। जो आपको अपील फाइलिंग के लिए समय मिलता है 90 डेज़ का, अगर वो फॉल कर रहे हैं 15 अप्रैल से 29 जून तक, तो उसकी डेट को एक्सटेंड किया है 30 जून तक। यानी कि अगर अभी तक आपने अपील फाइल नहीं की है तो फाइल कर लीजिए, क्योंकि 30 जून तक की ही ये डेट एक्सटेंशन आपको दी गई है। तो अगर अपील फाइल करने की आपकी जो डेट है वो फॉल कर रही थी 15 अप्रैल से 29 जून किसी भी दिन, तो आप उसे 30 जून तक ही फाइल कर पाएंगे। उसके बाद है रिप्लाई। अगर आपके पास कोई नोटिस आया है उसकी रिप्लाई आपको सबमिट करनी है और उस रिप्लाई की जो डेट है वो आ रही है 15 अप्रैल से 29 जून के बीच में, तो 30 जून तक इस डेट को एक्सटेंड किया गया है। 30 जून तक आप फाइल कर सकते हैं। चलिए, ये तो अपील और रिप्लाई की बात होगी। अब इम्पोर्टेंट आता है हमारा एप्लीकेशन। कोई एप्लीकेशन आपको फाइल करनी है, कोई रिफंड एप्लीकेशन आपको फाइल करनी है जिसके 2 साल जो है वो डेट पड़ रही है 15 अप्रैल से 29 जून के बीच में, तो 30 जून तक ही आप फाइल कर पाएंगे अपनी रिफंड एप्लीकेशन। उसके बाद आप उस पर्टिकुलर पीरियड की एप्लीकेशन फाइल नहीं कर पाएंगे। तो इन चीज़ों को आपको अभी ध्यान रखना है और 30 जून तक, अगर अभी तक आपने ये काम नहीं किए हैं तो 30 जून तक कर लीजिएगा। उसके बाद फर्निशिंग ऑफ एनी रिपोर्ट, कोई डॉक्यूमेंट है, रिटर्न है, स्टेटमेंट है, तो इन सभी की डेट्स एक्सटेंड कर दी गई है 30 जून तक। फॉर एग्जांपल आपकी G S T R 7 की डेट एक्सटेंड हो गई है, 5, 6, तो ये सभी आपकी जो डेट्स हैं वो एक्सटेंड कर दी गई थी इस नोटिफिकेशन के द्वारा। तो ये तो हमने बात कर ली GST की। अब हम चलते हैं INCOME TAX पर। हालांकि INCOME TAX पोर्टल अभी सही से वर्क नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से इन सभी डेट्स को फर्दर एक्सटेंड करने की डिमांड की गई है, लेकिन अभी तक ये डेट्स एक्सटेंड नहीं हुई हैं जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो आपको ये काम करने हैं 30 जून तक। सबसे पहले तो आपकी क्वार्टर फोर की जो TDS रिटर्न फाइलिंग है उसकी डेट को एक्सटेंड किया गया था 30 जून 2021 तक आपको ये फाइलिंग कर लेनी है। इसके बाद भी आप ये फाइलिंग कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे फिर आपकी लेट फीस लग जाएगी, ठीक है।
जो कि मैक्सिमम जो टू हंड्रेड पर डे की जो आपकी लेट फ़ीस होती है वो लग जाएगी। आप फाइल तो कर पाएंगे लेकिन हैवी लेट फ़ीस आपको पे करनी पड़ेगी। सेकंड हमारा आ जाता है पैन एंड आधार की लिंकिंग आपको करनी है। पैन एंड आधार की लिंकिंग की जो डेट है वो काफ़ी बार एक्सटेंड हो चुकी है, तो ये भी आपको कर लेनी है तीस जून तक। नेक्स्ट, विवाद से विश्वास पेमेंट के लिए जो आपकी डेट एक्सटेंड की गई थी कि विदाउट एडिशनल अमाउंट आप पे कर सकते हैं, अभी केवल अपनी टैक्स की अमाउंट आप पे करनी है, जो एडिशनल अमाउंट है वो आपको नहीं पे करनी है, तो वो भी डेट एक्सटेंड की गई थी तीस जून तक, तो वो काम भी आपको तीस जून तक कर लेना है। I hope no कि काफ़ी सारे कमेंट्स जो है आएंगे पोर्टल से रिलेटेड कि पोर्टल नहीं काम कर रहा है, पोर्टल पर काफ़ी इश्यूज़ हैं जिनसे हमारी फाइनेंस मिनिस्टर भी अवेयर है, अ, सभी अवेयर है कि पोर्टल अभी सही से काम नहीं कर रहा है। तो इन डेट एक्सटेंशन, इन डेट्स को फर्दर एक्सटेंशन के लिए रिक्वेस्ट बार बार जा रही है गवर्नमेंट के पास, बट जब तक अ, कोई डेट एक्सटेंड नहीं हो जाती तब तक के लिए हमारे लिए जो डेट्स हैं वो तीस जून ही है। तो तीस जून तक आपको ये कंप्लायंस कर लेनी है। तो ये एक इंपॉर्टेंट छोटी सी अलर्ट थी इस वीडियो के अंदर। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल है। Thank you for watching.